नवरात्रि के अष्टम दिन माता महागौरी की पूजा की जाती है। अष्टम दिन में महागौरी में माता की पूजा को क्या अर्पित करें, आज के वीडियो में यही बताऊंगी मैं आपको। मैं हूं डॉक्टर उमाश्री, आपकी अपनी ज्योतिषी। बहुत बहुत स्वागत करती हूं मित्रों। उम्मीद करती हूं आप प्रसन्नता से होंगे। परमात्मा आपको सभी खुशियां दे। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दीजिए। इसके अलावा अभी नवरात्रि ऑफर चल रहा है, एक हज़ार में आप एक सवाल पूछ सकते हैं। एक छोटी सी सलाह आपके पूरे जीवन को बदल के रख सकती है। मित्रों, आपकी जो बात पूछते हैं आप, वो पूर्ण रूप से गोपनीय रखी जाती है, तो बिना किसी चिंता के आप संपर्क करिए। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। मित्रों, माँ महागौरी, माँ जब काली के रूप में थी तो उनका वर्ण काला हो गया था। बाद में उन्होंने घोर तपस्या की और बाद में पुनः अपने उस गौर वर्ण को प्राप्त किया और माँ महागौरी के नाम से प्रसिद्ध हुई। माता भगवती का ये स्वरूप अत्यंत ही सुख देने वाला है और माता रानी की कृपा से सारे बिगड़े हुए काम बनते हैं। सप्तमी, अष्टमी और नवमी ऐसी तिथियां होती हैं जिस दिन प्राय लोग अपनी कुल देवी या कुल माता की भी पूजा करते हैं। तो आपके यहाँ जिस तरह से भी पूजा करते हैं वो पूजा आप करें, साथ ही महागौरी माता की भी पूजा करें। लेकिन इसमें सबसे ज़्यादा जो ध्यान रखने की बात होती है, अपनी पूजा को गुप्त रखा जाता है। पूजा जितनी गुप्त तरीके से की जाएगी उतना ही उसका पूरा फल मिलता है। बहुत सारी पूजा पाठ करने के बाद भी बार बार उसका बखान करना कि मैंने इतनी जल्दी उठ के ये काम किया, मैंने वो काम किया, मेरा इतना टाइम लग गया, या मैंने ये भोजन प्रसादी बनाई, मैंने इतने लोगों का काम कर दिया, तो ऐसा करने से, अपनी बातों को बताने से नवरात्रि का पूरा फल बिल्कुल भी नहीं मिलता है। तो इसलिए इस चीज़ से बचना चाहिए, अपनी जानकारी पूर्ण रूप से गोपनीय रखनी चाहिए। जिस तरह से भी आप पूजा पाठ करते हैं वो आपके घर के लोगों तक ही सीमित होनी चाहिए। पूजा पाठ को शो ऑफ नहीं करना चाहिए। जब भी कोई पूजा पाठ, स्पेशली नवरात्रों की पूजा का कोई शो ऑफ करता है तो वो पाप का भागीदार बनता है, ऐसा कहा गया है। नवरात्रों की पूजा जनहितार्थ बताना या शिक्षा की दृष्टि से बताना कोई गलत काम नहीं है, लेकिन इसको एक पब्लिसिटी की चीज़ बनाना बहुत ही गलत होता है। तो नवरात्रों में अपनी पूजा को गुप्त रूप से करें और पूजा का पूर्ण फल पाएँ। स्पेशली मैं बात कर रही हूँ सप्तमी, अष्टमी और नवमी की पूजा की, क्योंकि इस दिन आपकी कुल देवी या कुल माता की भी पूजा होती है जो कि पूर्ण रूप से गोपनीय होती है। इस दिन घर के मुख्य द्वार पर त्रिशूल जरूर बनाएं और पूजा में भी त्रिशूल जरूर बनाएं, बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। इसके साथ ही साथ माता रानी का, का जो स्वरूप है वो अत्यंत ही चमत्कृत करने वाला है, बहुत बड़ी शक्ति को देने वाला है। तो माता को निहारें थोड़ी देर, माता की भक्ति करें, माता से बात करें, माता को अपने दुखड़े बताएं, जिससे कि माँ आपकी वो प्रॉब्लम सॉल्व कर सके, क्योंकि वो माँ है। माँ कभी अपने बच्चों को परेशान नहीं देख सकती है। तो जितना ज़्यादा आप माँ के समक्ष अपने आप को स्थापित करने की कोशिश करेंगे उतना ही आपको रिजल्ट मिलेगा।
माता महागौरी के मस्तक पर चंद्रमा का मुकुट है, जिसको देखकर शीतलता मिलती है। इसके साथ ही माँ का जो वाहन है वो बैल है। बैल को धार्मिक ग्रंथों में धर्म का प्रतीक माना गया है, धर्म का आचरण करने का प्रतीक माना गया है, जिम्मेदारी का प्रतीक माना गया है। तो माता महागौरी की कृपा से घर के जो सदस्य होते हैं काफ़ी जिम्मेदार बनते हैं और माता रानी की कृपा से सुख के सारे रास्ते आपके लिए खुलते हैं। माता रानी को अब क्या भोग प्रसादी के रूप में लगाएं, ये भी मैं आपको बताती हूँ। माता रानी को नारियल का भी भोग लगाया जाता है। इसके साथ ही साथ माता रानी को हलवा बहुत ही प्रिय है, तो इस दिन माता रानी को हलवे का भोग ज़रूर लगाएं। हलवे का भोग लगाने का भी एक तरीका होता है, मैं पहले भी बता चुकी हूँ, फिर रिपीट कर देती हूँ, क्योंकि कुछ भाई बहन हो सकता है पुरानी वीडियो को ना देख पाए हों, तो आज मैं वापस से बता देती हूँ। हलवे का भोग लगाने का एक तरीका होता है कि जिस कढ़ाई में आपने हलवा बनाया है उसको सर्विंग बोल में नहीं डाला जाता, उसको डायरेक्ट ही माता रानी के दरबार में रख कर भोग लगाना चाहिए। डायरेक्ट उस कढ़ाई से ही माता को भोग लगाना चाहिए। बाद में वो प्रसादी कन्याओं में या घर के अन्य सदस्यों में वितरित करनी चाहिए। ऐसा करने से व्रत का पूर्ण फल, पूजा का पूर्ण फल आपको मिलता है। इसको बोलते हैं कड़ाहा प्रसादी करना। और कड़ाहा प्रसादी जिस घर में की जाती है उस घर में संपन्नता के सारे द्वार खुल जाते हैं। माता रानी की कृपा से सारे सुख के साधन उपस्थित हो जाते हैं। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा मित्रों, ज़रूर बताइएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।